So hey everyone, this is Sakina Ali और कैसे बच्चा बाटी आप सभी लोग। तो आज मैं लेकर आई हूँ एक नेक्स्ट One Shot वीडियो और आज हम लोग क्या करने वाले हैं, फिजिक्स का एक चैप्टर निपटाने वाले हैं। कौन सा चैप्टर आज हम लोग पूरे One Shot के अंदर फिनिश करने वाले, तो वो रहने वाला है हमारा magnetic effect of electric current. अभी तक बच्चा बाटी हम लोगों ने क्या देखा कि जहां से करंट बिल्कुल फ्लो हो रहा होता है वहां इलेक्ट्रिसिटी हमारी प्रोड्यूस होती होती है, ठीक है। साथ ही साथ आज हम लोग देखने वाले हैं कि जहां मेरी इलेक्ट्रिसिटी या जहां करंट फ्लो हो रहा होगा वहां हमारा मैग्नेटिक इफेक्ट भी कुछ शो हो रहा होगा और साथ ही साथ मैग्नेटिक फील्ड भी वहां बन रही होगी। तो दीदी हम कैसे माने, तो चलिए मत मानो यार, अपन चैप्टर को स्टार्ट करते हैं एंड मैं आप लोगों को ढासू प्रूफ देती हूँ जिससे कि तुम लोग को मानना पड़ेगा कि जहां करंट है वहां मैग्नेटिक फील्ड ऑटोमेटिकली डेवलप हो जाती। तो चलिए विदाउट वेस्टिंग our time अपने लेक्चर को स्टार्ट करते हैं। सो बच्चा बेटी आज हम लोग को पढ़ना है मैग्नेट एंड मैग्नेटिक फील्ड। तो मैग्नेट आप सभी लोगों ने देखे ही होंगे, मैग्नेट हमारे अट्रैक्ट करने लग जाते हैं एंड समटाइम्स वो रिपेल भी करते हैं। कब रिपेल करते हैं, कब अट्रैक्ट करते हैं, वो सारी चीजें आज हम लोग समझने वाले हैं। सबसे पहले बच्चा बेटी आप लोग को समझना होगा कि मैग्नेट क्या होता है। तो मैग्नेट हमारे पास कोई ऐसा एक सब्सटेंस होता है कि जो अट्रैक्ट करता है। अब किन चीजों से मैग्नेट अट्रैक्ट कर सकता है जल्दी से बताऊं। So let me know in the comment section कि तुमने कभी कुछ ट्राई किया है कि हम लोग किसी चीज के पास ले जाते हैं मैग्नेट को एंड वो अट्रैक्ट करने की कोशिश करता है, ठीक है। तो उस तरीके का तुमने एक्सपेरिमेंट बचपन में ट्राई किए ही होंगे, हर किसी ने किए, तुमने भी किए होंगे। चलिए मैग्नेटिक फील्ड की बात करूं तो मैंने बच्चा पार्टी बोला कि मेरे पास एक सर्किट है और उस सर्किट में, सर्किट में मतलब कनेक्टिंग वायर से मेरे पास एक बैटरी है एंड मेरे पास एक बल्ब है, ठीक है। और जैसे ही मैं सर्किट में करंट देना स्टार्ट कर देती हूँ तो साथ ही साथ मेरी मैग्नेटिक फील्ड भी डेवलप हो रही है। तुम बोलोगे दीदी कैसे हो रही है, कैसे मान लें, आपके पास कोई प्रूफ है क्या? इसीलिए मैं तुम्हारे लिए प्रूफ भी लेकर आई हूँ। जैसे ही बच्चा पार्टी तुम लोग भी ये करके देख सकते हो कि एक हमारे पास होता है डिफ्लेक्टर, जो कि अगर कभी भी कहीं भी मैग्नेटिक फील्ड होगी तो वो क्या करने लग जाता है, इस तरीके से डिफ्लेक्ट करने लग जाता है, कभी साउथ पोजीशन में, कभी नॉर्थ पोजीशन में, कभी ईस्ट में, वेस्ट में, इस तरीके से। तो मैंने क्या किया बच्चा पार्टी, आप लोगों के लिए कनेक्टिंग वायर्स लाई, एक बैटरी से उसको कनेक्ट किया, साथ ही साथ उसको बल्ब से कनेक्ट किया। जैसे ही हमने स्विच को ऑन किया एंड उसमें से हमारी इलेक्ट्रिसिटी पास होना चालू हुई तो बल्ब तो ग्लो हुआ ही हुआ, साथ ही साथ क्या हुआ, हमें पता चला कि उसके पास जो हमारा डिफ्लेक्शन वाला डिफ्लेक्टर था उसके अंदर कुछ इस तरीके से हमारे कांटे घूमने लग गए और उसके अंदर हमारा डिफ्लेक्ट कब होना स्टार्ट होगा, जब हमारी कोई मैग्नेटिक फील्ड आसपास होगी। तो इससे हमें ये समझ में जरूर आ गया कि इस सर्किट की वजह से हमारा करंट डेवलप हुआ और करंट की वजह से ये मैग्नेटिक फील्ड डेवलप हो रही है। अब मैग्नेटिक फील्ड की कुछ बातें कर लेते हैं कि मैग्नेटिक फील्ड कहां से कहां जाती है। तो बच्चा party outside the magnet magnetic field हमारी नॉर्थ से साउथ की तरफ ट्रेवल कर रही है, जैसे आप लोग देख ही रहे हैं। But inside the magnet, magnet के अंदर की बात करूं तो हमारी मैग्नेटिक फील्ड कहां से कहां तक ट्रेवल करेगी, तो साउथ से मेरी नॉर्थ की तरफ इस तरफ ट्रेवल कर रही होगी।
तो आउटसाइड द मैग्नेट नॉर्थ से south and inside the magnet south से नॉर्थ। साथ ही साथ बात करते हैं कि मैग्नेटिक फील्ड लाइंस की स्ट्रेंथ सबसे ज्यादा कहाँ होती है, तो सबसे ज्यादा मैग्नेटिक फील्ड लाइन की स्ट्रेंथ वहां होती है जहां पर मैग्नेटिक फील्ड लाइन ज्यादा क्लोज होती है, ठीक है, पास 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 होती है। एंड जहां बहुत ज्यादा दूरी पर होती है, बहुत डिस्टेंस पर होती है, वहां उसकी स्ट्रेंथ बड़ी कम होती है। जैसे अगर इस डायग्राम की बात करूँ तो तुम लोग को दिख रहा है मेरे यहाँ नॉर्थ पोल की इस साइड पर, ठीक है, एंड साउथ पोल के इस साइड पर कितनी सारी मैग्नेटिक फील्ड लाइंस दिख रही है। अब मैग्नेटिक फील्ड लाइंस वही है कि जो मैग्नेट के अंदर से जा रही है, मैग्नेट के बाहर से जा रही है, ये जो लाइंस ट्रेवल कर रही है इसको हम बोलते हैं मैग्नेटिक फील्ड लाइन। अब ये सबसे ज्यादा कहाँ दिख रही है हमें, यहाँ साउथ पोल पर और नॉर्थ पोल पर। देखो कितनी पास पास है लाइंस, तो ये क्लोजनेस होती है ना, इनकी वजह से हम बोल सकते हैं कि हमारी मैग्नेटिक स्ट्रेंथ यहाँ पर तगड़ी है। बट अगर मैं बोलूँ तो तुम लोग देख सकते हो हमारे मिडिल में, मिडिल में मैग्नेटिक फील्ड लाइंस में बड़ी ज़्यादा डिस्टेंस हमें दिखाई दे रही है, तो हम कह सकते हैं कि यहाँ हमारी स्ट्रेंथ बड़ी कम है। साथ ही साथ बात करते हैं डिफरेंट टाइप के मैग्नेट्स के बारे में, तो बहुत सारे मैग्नेट्स होता है, जैसे ये बार मैग्नेट है हमारा, मैग्नेटिक निडल होती है, साथ ही साथ ये डिस्क मैग्नेट होता है, सिलेंड्रिकल मैग्नेट होता है, हॉर्स शू मैग्नेट होता है, एंड मेरे पास होता है एक रिंग मैग्नेट। अब बात करते हैं बच्चा बाटी अट्रैक्शन एंड रिपल्शन की। तो अट्रैक्शन कब होता है, जब हमारे पास अपोजिट पोल्स होते हैं। मतलब मेरे पास अगर एक साउथ पोल है और मेरे पास एक नॉर्थ पोल है, दोनों अलग अलग मैग्नेट्स है, एक मैग्नेट का मैंने साउथ पोल लिया है एंड दूसरे मैग्नेट का मैंने नॉर्थ पोल लिया, तो ये अट्रैक्ट करेंगे, ठीक है। बट अगर मैंने सेम पोल्स ले लिए, जैसे मैंने दोनों नॉर्थ नॉर्थ को सामने ले आई या फिर दोनों साउथ साउथ को मैं इस तरीके से सामने ले आई, तो ये रिपेल करेंगे, मतलब दूर दूर भागेंगे एक दूसरे से, ठीक है। तो I hope attraction and repulsion तुम लोग को बहुत अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। अब बात करते हैं poles of magnet can not be separated. तो यार कभी भी हम उसको अलग नहीं कर सकते। मान लेते मेरे पास इतना बड़ा मैग्नेट है, ठीक है, इतना बड़ा, अब अगर मैंने इसको बीच में से काट दिया, इतना पोर्शन हो गया, तो ये मेरे पास नॉर्थ पोल हो जाएगा और ये साउथ पोल हो जाएगा। तो हम कभी भी ऐसा नहीं बोल सकते कि अगर मैग्नेट को हम लोग ने ब्रेक किया या उसको पीसेस में डिवाइड किया तो उसके पोल्स हमारे सेपरेट हो जाएंगे, ठीक है। इस तरीके से तुम देख सकते हो कि मेरे पास ये कंप्लीट एक मैग्नेट था, बट अगर मैंने इसको यहाँ से तोड़ा तो मेरे पास क्या हो जाएगा, ये नॉर्थ पोल, ये साउथ पोल, ये नॉर्थ, ये साउथ। अगर इसको भी मैं वापस से ब्रेक कर देती हूँ तो मेरे पास ये साउथ, ये नॉर्थ, इस तरीके से बन जाएगा, ठीक है बच्चा पार्टी। अब सबसे मेन क्वेश्चन हमारा ये आता है, why two magnetic field lines can not intersect each other. क्यों दो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस एक दूसरे से इंटरसेक्ट नहीं करती? आप लोगों ने बच्चा पार्टी यहाँ डायरेक्शन देखी, हमारे मैग्नेटिक फील्ड लाइंस की डायरेक्शन किस तरीके से होती है। आउटसाइड द मैग्नेट वो कहाँ से कहाँ ट्रेवल करता है, नॉर्थ से south, but inside the magnet वो कैसे ट्रेवल करता है, साउथ से नॉर्थ। अब आप लोग देख रहे हैं ये एक ही डायरेक्शन में जा रही है, ठीक है। अगर मैं बोलूं कि ये इंटरसेक्ट करने लग जाएगी लाइक दिस, अगर ये इंटरसेक्ट करने लग जाएगी तो हम ये बोल सकते हैं कि एक मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन दो जगह हो सकती है।
ठीक है, तो एक मैग्नेट दो जगह कैसे डायरेक्शन मतलब शो कर सकता है? पर्टिकुलर अगर मैंने मैग्नेट को यहाँ रखा तो वो एक ही समय पर दो डायरेक्शन कैसे शो कर सकता है? मेरे पास हाथ में मैग्नेट है, ठीक है, एंड अगर वो दो डायरेक्शन, अगर मैग्नेटिक फील्ड लाइंस इंटरसेक्ट करती है तो वो एक टाइम पर दो डायरेक्शन शो करने लग जाएगा। देखो ये दो लाइंस थी, ये इसने इंटरसेक्ट किया, तब ये इस पॉइंट पर दो डायरेक्शन शो करने लगे। मान लेते हैं ये नॉर्थ है एंड ये साउथ है। सो, एक पॉइंट पर दो डायरेक्शन शो करना तो बिल्कुल पॉसिबल नहीं है, इसीलिए magnetic field lines can not intersect each other. बात करते हैं बच्चा पार्टी सबसे मेन टॉपिक है जो कि एग्जाम में आने वाला होता है, magnetic field of electric current. तो आप लोग का क्या होता है इलेक्ट्रिक करंट, उसको थोड़ा सा पढ़ लेते हैं कि मैग्नेटिक इफेक्ट क्या होता है इलेक्ट्रिक करंट के थ्रू। तो the phenomena of generation of magnetic field around a conductor when current is pass through it. तो ये वही डायग्राम है, देखो ये मैंने पास एक सर्किट बना हुआ है और ये हमने मैग्नेटिक कंपास उसके पास रखा है। जब हमारा ये बल्ब ग्लो कर रहा होगा ना बच्चा पार्टी, तो ये डिफ्लेक्शन शो करेगा, यानी इधर इधर या फिर इधर इस तरीके से ये घूमने लग जाएगी। साथ ही साथ बात करते हैं कि अब हमारी मैग्नेटिक फील्ड कैसी होगी। मैंने एक स्ट्रेट करंट कैरिंग कंडक्टर ले लिया। अब हमने ये तो पता कर लिया कि एक मैग्नेटिक फील्ड होती है, पर किस डायरेक्शन में होती है दीदी, डायरेक्शन कौन बताएगा? डायरेक्शन पता लगाने के लिए हम लोगों ने क्या एक्सपेरिमेंट किया, magnetic field due to straight current carrying conductor. अच्छा, एक्सपेरिमेंट में कुछ भी नहीं है, एक्सपेरिमेंट में हमारे पास एक पेपर है या कार्डबोर्ड समझ लो, ठीक है, उसके अंदर से हमने एक स्ट्रेट करंट कैरिंग कंडक्टर को डाला है। जैसे मैं मान लेती हूँ उस पेंसिल को डाला है, ठीक है, ये एक पेपर है इसके आसपास और उसके बीच में मैंने खड्डा करके इस पेंसिल को डाल दिया, होल करके पेंसिल को डाल दिया। अब क्या हुआ, वो जो पेपर था ना मेरे पास, उसके ऊपर मैंने क्या करा, आयरन की फिलिंग्स को डाल दिया है, रैंडमली कहीं भी स्प्रेड कर लिया, ठीक है, आयरन फिलिंग्स को कहीं भी रैंडमली स्प्रेड करे। अब इसको मैंने इस कंडक्टर को क्या करा, कनेक्टिंग वायर से जुड़ा और उसको बैटरी से ज्वाइन कर दिया। अब जैसे ही मैंने बैटरी से ज्वाइन किया, मैंने स्विच को ऑन किया, जैसे ही बच्चा पार्टी मैंने स्विच को ऑन किया ना, कुछ समय बाद जो इस पेपर के ऊपर मैंने जितनी भी आयरन फिलिंग्स को डाला था, रैंडमली स्प्रेड किया था मैंने, वो इस तरीके से कॉन्सेंट्रिक सर्कल्स बनाने लग गई। मैंने बोला है क्या हो रहा है, ये तो कॉन्सेंट्रिक सर्कल्स बनाने लग गई। तो हमें यहाँ से ये पता चला कि जब मैंने करंट देना स्टार्ट किया तो वहां मेरे पास क्या है, अ, मतलब इलेक्ट्रिक करंट तो डेवलप हो ही हो रहा है, बट वहां मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन हमें पता लग रही है। पर दीदी कैसे पता लग रही है, इससे हम कैसे प्रेडिक्ट कर सकते हैं? सो हमें बच्चा बाटी पता चला ये राइट हैंड थंब रूल से कि अगर मान लेते हैं जिस डायरेक्शन में हमारा कंडक्टर है, ठीक है, हमको उस डायरेक्शन में अपने थंब को ऊंचा करना है। जिस डायरेक्शन में मेरा करंट फ्लो हो रहा है, मान लो मेरा करंट ऊपर वाली डायरेक्शन में फ्लो हो रहा है, ठीक है, ऊपर अपवर्ड वाली डायरेक्शन, तो मैं क्या करूंगी, अपना राइट हैंड लूंगी और अपने थंब को अपवर्ड तरफ इस तरीके से मैं अपने थंब को पोजीशन में रख लूंगी, ठीक है। तो क्योंकि करंट अप ऊपर से यहाँ से जा रहा था, ऊपर जा रहा था, तो मैंने थंब को अपवर्ड रखा। एंड जो मेरी कर्ल फिंगर्स है ना, लाइक दिस, ये मेरी जो कर्ल फिंगर्स ये क्या शो करेगी, डायरेक्शन ऑफ मैग्नेटिक फील्ड। तो मुझे यहाँ से पता चला कि मेरी डायरेक्शन ऑफ मैग्नेटिक फील्ड कुछ ऐसी है, ठीक है, कैसी है, ऐसी है, मतलब मेरी clockwise direction of magnetic field पता चल रही है। जब मेरा करंट ऊपर जा रहा था, मान लेते हैं मेरा करंट नीचे जा रहा होगा, तब क्या होगा, चलो इस कंडक्टर को उल्टा कर दिया, करंट नीचे की तरफ जा रहा है तो मैंने थंब को नीचे प्लेस करना है इस तरीके से। एंड अब डायरेक्शन ऑफ मैग्नेटिक फील्ड कौन शो करेगा, माय कर्ल फिंगर्स। तो ये मेरी कर्ल फिंगर्स जो है ये direction of magnetic field show कर रहे हो। तो यहाँ से हम पता लगा सकते हैं कि जब कोई भी मैग्नेटिक फील्ड डेवलप हो रही है ना तो उसकी डायरेक्शन कैसी होगी, वो हम कैसे पता लगाते हैं, राइट हैंड थंब रूल की मदद से। तो यहाँ ये direction of flow of current की पोजीशन में हम अपने थंब को प्लेस कर देते हैं एंड जो मेरी कर्ल फिंगर्स होती है वो हमें बताती है direction of magnetic field. So यहाँ से देखो इस तरीके से ये कॉन्सेंट्रिक सर्कल बच्चा बाटी बन रहे थे और यहाँ से हमें पता चला डायरेक्शन ऑफ मैग्नेटिक फील्ड हमारी क्या होगी। तो ये आयरन फिलिंग्स थी और मेरे पास ये डायरेक्शन ऑफ मैग्नेटिक फील्ड पता चल गई कि एंटी क्लॉक डायरेक्शन में होगी। साथ ही साथ ये सेटअप तुम लोग को थोड़ा सा याद होना चाहिए, तुम लोग को एक्सप्लेनेशन तो मैंने समझा ही दिया कि हो क्या रहा है। जब हम लोग ने ऊपर रखा तो थंब अपवर्ड है and, uh, curl finger showing the direction of magnetic field, but इस सेटअप को थोड़ा सा ध्यान रखना। ये तो दीदी हमारे स्ट्रेट करंट कैरिंग कंडक्टर था। मान लो अगर मैं करंट कैरिंग कंडक्टर को सर्क्यूलर ले लूँ तो अब क्या होगा, हैं? बहुत सारे अलग-अलग एक्सपेरिमेंट बच्चों के दिमाग में आते हैं, तो हमने वो भी करके देख लिया कि अब मैंने क्या लिया कि कोई करंट कैरिंग कंडक्टर को सर्क्यूलर ले लिया। अब क्या होगा दीदी, देखो तो मेरे पास यहाँ सर्क्यूलर करंट कैरिंग कंडक्टर है, वही एक पेपर लिया है उसके ऊपर सर्क्यूलर करंट कैरिंग कंडक्टर को रखा है। अच्छा तुम लोग मुझे ये बता सकते हो कि इस सर्कुलर करंट कैरिंग कंडक्टर, ये देखो ये सर्कुलर करंट कैरिंग कंडक्टर है पूरा, ठीक है, और ये कार्डबोर्ड हमने ले रखा है, ठीक है। अच्छा मैं एक चीज तुम लोग को बताऊं कि मेरे पास मेरे पेपर के ऊपर ये इतना पोर्शन तो स्ट्रेट दिख रहा है, तुम्हें दिख रहा है ना, स्ट्रेट है, बांधते हो ना बात, स्ट्रेट है। तो हमने क्या करा, इसके अकॉर्डिंग इस तरीके से सर्कल्स ड्रॉ कर लिए। ये इतना तो स्ट्रेट है और इसके अकॉर्डिंग हमने कुछ सर्कल्स ड्रॉ कर लिए, कॉन्सेंट्रिक सर्कल। अच्छा अब इसके डायरेक्शन में मैं करंट जहां भी मूव कर रहा होगा, अगर इस तरीके से करंट अपवर्ड मूव कर रहा होगा तो मैं थंब को इस तरीके से रख लूंगी। मानते मेरा करंट अगर इस तरीके से जा रहा होगा, ठीक है, तो हमने करंट को अपवर्ड रख लिया है, थंब को अपवर्ड प्लेस कर दिया है। अगर डाउनवर्ड हो रहा होगा तो थंब को मैं डाउनवर्ड तरीके से प्लेस कर दूंगी। तो यहाँ से भी हम लोग डायरेक्शन ऑफ मैग्नेटिक फील्ड निकाल सकते हैं, क्योंकि मेरे पास इतना पोर्शन ये स्ट्रेट दिख रहा है, बाकी तो मेरी सर्कुलर कॉइल है, बट मैं कार्डबोर्ड पे जितना पोर्शन मेरा आ रहा है वो स्ट्रेट दिखाई दे रहा है। तो जैसे ही हम लोग वापस अगर इस पर आयरन फिलिंग्स डालेंगे और इस कंडक्टर से कनेक्ट करेंगे तो ये सर्कुलर फॉर्म में सभी मेरी आयरन फिलिंग्स आ जाएगी। तो इससे भी आप लोग डायरेक्शन निकाल सकते हैं। अच्छा दीदी, अब हमें डायरेक्शन निकालने में कुछ कुछ परेशानी आ रही है, कुछ और तरीका बताइए कि हम कैसे डायरेक्शन निकाल सकते हैं। हमें पता कैसे चलेगा कि साउथ में है या फिर नॉर्थ में। सबसे अच्छा तरीका मैं आप लोगों के लिए लेकर आ चुकी हूँ। आप लोगों को क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन तो समझ में आता है। दिस इज माई क्लॉकवाइज, ये डायरेक्शन क्या होगी क्लॉकवाइज, उल्टा घुमा दूं ऐसा, this is my anti clockwise, ये तो तुम्हें समझ में आता है ना। तो जब भी तुम लोग कभी भी एक, अ, मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन निकाल रहे हो by right hand thumb rule, तो तुम्हें इतना चीज समझ में आ रही है कि मेरी कर्ल फिंगर्स किस डायरेक्शन में मूव करे, क्लॉकवाइज या एंटी क्लॉकवाइज, समझ में आ रहा है तुम लोग को।
तो बच्चा पार्टी जब क्लॉकवाइज मूव करती है, ठीक है, कैसे मूव कर रही है हमारी क्लॉकवाइज, इस तरीके से डायरेक्शन यहाँ मूव करती है, तो हम लोग क्या बता सकते हैं कि वो हमारे साउथ पोल की तरफ है। एंड अगर मैं बात करूँ कि वो एंटी क्लॉकवाइज मूव कर रही है तो मैं बोल सकती हूँ वो नॉर्थ पोल की तरफ डायरेक्ट कर रहा है। देखो आप क्लॉकवाइज डायरेक्शन आप लोग को पता है इस तरीके से कुछ घूमती है, तो क्लॉकवाइज की तरफ हम लोग कुछ इस तरीके से बनाएंगे और अगर बस इसको अगर हमने ज्वाइन कर लिया तो मेरा कुछ एस की तरह दिखाई दे रहा है। आप लोग को पता है ना क्लॉकवाइज डायरेक्शन ऐसे कुछ घूमती है, तो हमने क्या करा, इसको बस इस तरीके से बनाया और ये मेरा एस की तरफ मुझे डायरेक्ट इसने कर दिया। अच्छा एंटी क्लॉकवाइज कैसे घूमती है, तो एंटी क्लॉकवाइज में तुम्हें पता है इस तरीके से कुछ घूमता है, है ना, उल्टा। तो मैंने क्या करा, एंटी क्लॉकवाइज में एक ऊपर एरो लगाया, एक नीचे लगाया और इन दोनों को मैं कनेक्ट कर दूंगी, तो ये मेरा एन बनता हुआ यहाँ दिख रहा है। या फिर तुम लोग डायरेक्टली याद भी रख सकते हो, ठीक है। साथ ही साथ ये दोनों चीजें तुम लोग को अच्छे तरीके से लर्न होनी, because board point of view से बहुत इंपॉर्टेंट। तो चलिए बच्चा पार्टी अब हम लोग नेक्स्ट टॉपिक के ऊपर बात करते हैं, दैट इज माय सोलेनॉइड। तो सोलेनॉइड होता क्या है, अभी हम लोगों ने देखा कि मैंने एक सर्कुलर कॉइल में से करंट को पास करवाया था। अब मैं क्या करूंगी, इस टाइप के सर्कुलर कॉइल्स, बहुत सारे रिपीटेशंस वाले सर्कुलर कॉइल के अंदर से मैं करंट को पास करवा रही होंगी। अब ये जो मैंने बहुत सारी रिपीटेशंस वाली एक सर्कुलर कॉइल बनाई है ना, ये किस फॉर्म में होती है या किस शेप में होती है, तो ये मेरे पास एक सिलेंड्रिकल शेप में होती है। देखो ना, एक सिलेंड्रिकल शेप में है, ठीक है। एंड इसके अंदर बहुत सारे रिपीटेशन है, बहुत सारे इसमें सर्कुलर टर्न्स होते हैं। अब बच्चा बेटी जब मैं इसके अंदर से करंट को पास करवाऊंगी ना, तो ये कैसे बिहेव करेगा, एज माई बार मैग्नेट। तो ये हमेशा बार मैग्नेट की तरह बिहेव करे। दो तीन पॉइंट आप लोग के ऐसे हैं जो आप लोग को याद रखना है। सोलेनॉइड हमेशा हमारे कॉपर वायर का बना हुआ होता है, बहुत सारे मल्टीपल टर्न्स होते हैं इसके अंदर, और जब हम इसमें से इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करवाते हैं तो मेरा ये मैग्नेटिक इफेक्ट देता है। किस तरीके से मैग्नेटिक इफेक्ट देता है, क्योंकि ये बार मैग्नेट की तरह बिहेव कर रहा है एंड साथ ही साथ मेरे सोलेनॉइड का एक एंड नॉर्थ पोल की तरह बिहेव करता है एंड दूसरा एंड मेरा साउथ पोल की तरह बिहेव करता है। ठीक है बच्चा बाटी, आप लोग को इतनी चीजें हमेशा याद रखनी है। और सोलेनॉइड के अंदर जितनी भी मैग्नेटिक फील्ड लाइंस होती है, मैंने बोला सोलेनॉइड के अंदर जितनी भी मैग्नेटिक फील्ड लाइंस होती है वो सभी एक दूसरे से पैरेलल होती है बच्चा पार्टी, एंड सभी जगह सोलेनॉइड के अंदर मैग्नेटिक फील्ड इज यूनिफॉर्म, मतलब चाहे तुम जिस भी पॉइंट पर देख लो सब पॉइंट पर हमारी मैग्नेटिक फील्ड कैसी होगी, सेम होगी। आउटसाइड द मैग्नेट तो आप लोग को पता है मैग्नेटिक फील्ड लाइंस कहां से कहां ट्रेवल करती है, from north to south, but inside the magnet from south to north travel करती है और सभी पैरेलल होती है। चलिए अब नेक्स्ट देखते हैं हम लोग इलेक्ट्रोमैग्नेट। तो आप लोग को इलेक्ट्रोमैग्नेट देखना होगा। अब इलेक्ट्रोमैग्नेट ये मैग्नेट नहीं होता, फिर दीदी क्या होता है ये आप लोगों ने देखा होगा बहुत सारी मूवीज में या फिर रियल लाइफ में कि क्विंच यार्ड होता है जो हमारे मतलब मेटल वेस्ट को उठाने के लिए आता है, ठीक है, बहुत बड़ी क्रेन वगैरह आती है, उसमें कुछ इस तरीके का लगा हुआ होता है कि जो हमारे मेटल को अट्रैक्ट कर लेता है एंड वो अपने यार्ड में भरकर वापस से ले जाता है, ठीक है। अब वो होता क्या है, वो क्या सच में मैग्नेट है? सो इलेक्ट्रोमैग्नेट सच में मैग्नेट नहीं होता है। हम क्या करते हैं बच्चा पार्टी कि एक मैंने एक कंडक्टर ले लिया है, उस कंडक्टर के ऊपर मल्टीपल टाइम इस तरीके से सर्कुलर उसको एक वायर से फोल्ड कर दिया, ठीक है, एंड उसको एक बैटरी से वापस से कनेक्ट करवा दिया। जब बच्चा पार्टी मैं इसमें से आप लोग को इलेक्ट्रिक करंट देना पास करती हूँ, स्टार्ट करती हूँ, तो ये मेरा कैसा बिहेव करने लग जाएगा, ये मेरा बिहेव करने लग जाएगा एक मैग्नेट की तरह। किसकी तरह? एक मैग्नेट की तरह ये बिहेव करने लग जाता है। But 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 जैसे ही अगर मैं इलेक्ट्रिसिटी इसमें से कट कर देती हूँ या फिर हम स्टॉप कर देते हैं इलेक्ट्रिसिटी देना, तो ये मैग्नेट की तरह बिहेव नहीं करता है। सो मैग्नेट और इसके बीच में सबसे जो मेन डिफरेंस होता है वो क्या होता है कि इलेक्ट्रोमैग्नेट हमारे हिसाब से वर्क करता है, ठीक है। मतलब अगर मैं चाहूँ तो ये मैग्नेट बन जाएगा और मैं चाहूँ तो ये मैग्नेट नहीं बन पाएगा, ठीक है बच्चा पार्टी समझ गए। अगर मैं चाहूँ तो इसमें ज्यादा करंट दे सकती हूँ तो उसकी वजह से ज्यादा मैग्नेटिक फील्ड बहुत ज्यादा स्ट्रांग होगी, और मैं चाहूँ तो इसमें से कम करंट पास कर सकती हूँ जिसकी वजह से यहाँ मैग्नेटिक स्ट्रेंथ कैसी होगी, कम होगी। So electromagnet totally depends on us कि हम उसको किस तरीके से बिहेव करवाते हैं, उसको किस तरीके से वर्क करवाते हैं, और ये किस तरीके से बिहेव करने लग जाता है, मैग्नेट की तरह बिहेव करने लग जाता है जब इसमें से करंट फ्लो होने लग जाता है। अब जब ये मैग्नेट की तरह वर्क करने लग जाता है ना बच्चा पार्टी, तो ये जितना भी हमारा ये वेस्ट मटेरियल जितना भी होता है, ठीक है, जो मेटल का वेस्ट मटेरियल होता है उसको ये अट्रैक्ट करने लग जाता है। और वो जो क्रेन में हम लोग बोलते हैं ना कि किस तरीके से वो मेटल के जो वेस्ट को उठाता है, वो वही होता है हमारे इलेक्ट्रोमैग्नेट्स होते हैं। इलेक्ट्रोमैग्नेट्स हमारी दूसरी चीजों में भी यूज होते हैं, जिस तरीके से हमारे टेलीफोन्स हो गए, हमारी बेल्स हो गई, एंड साथ ही साथ इलेक्ट्रिक मोटर में भी हमारा इलेक्ट्रोमैग्नेट यूज होता है। अब बच्चा पार्टी बात करते हैं हम लोग नेक्स्ट टॉपिक के बारे में, जो कि हमारा फ्लेमिंग्स लेफ्ट हैंड रूल। तो इससे हम लोग क्या निकाल रहे हैं, जैसे हम लोगों ने सीखा था मैक्सवेल राइट हैंड रूल से हम लोग निकाल रहे थे करंट की डायरेक्शन क्या होती है, इससे हम लोग तीनों चीज निकाल पाएंगे कि फोर्स की डायरेक्शन क्या होती है, ठीक है, मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन क्या होती है, करंट की डायरेक्शन क्या होती है। इस पर बच्चा पार्टी 110% आप लोग का एक न्यूमेरिकल फिक्स होगा, बिकॉज जिस तरीके से बोर्ड ने अपना पैटर्न चेंज किया है ना, तो उसके हिसाब से इस चैप्टर में जो बड़े बड़े टॉपिक्स थे वो सभी डिलीटेड है, ठीक है, इलेक्ट्रिक मोटर रिलेटेड है, जनरेटर रिलेटेड है, तो अब पूछने वाला इतना कोई ढासू टॉपिक इसमें बचा नहीं है। तो दो तीन टॉपिक ही है हमें रैंडमली, तो मैं बोलना चाहूंगी कि तुम लोग इसको अच्छे से करके जाइएगा। एंड अगर आप लोग चाहते हैं बच्चा पार्टी कि इसके ज्यादा से ज्यादा मतलब क्वेश्चन सॉल्व करना, तो दीदी कहाँ से सॉल्व करें, तो मैं आप लोग को रिकमेंड करती हूँ कि आप लोग oswal डॉट आई ओ पर जाके आप लोग इसके क्वेश्चंस को बहुत अच्छे तरीके से सॉल्व कर सकते हैं। वो बिल्कुल कंप्लीटली फ्री है। आप लोग को क्या करना है, जस्ट oswal डॉट आई ओ टाइप करना है एंड आप लोग उस वेबसाइट पर पहुंच जाएंगे। वहां आप लोग जितने चाहे उतने सारे सम सॉल्व कर सकते हैं। एंड जैसे ही अगर आप लोग खुद से सॉल्व कर रहे हैं ना और आप सबमिट करते हो, उसके बाद एक एक्सपर्ट आप लोग के सभी क्वेश्चंस को एनालाइज कर रहे होते हैं एंड वो बताते हैं कि आप लोगों ने कितनी चीजें सही करी और कितनी चीजें गलत करी, एंड जो गलत करी है उसमें क्या मिस्टेक थी। तो तुम लोग सोच रहे हो मतलब एग्जाम से पहले तुम्हें एक एग्जाम लाइक एक्सपीरियंस फील हो रहा होगा। तुम लोग चाहते हो इस लास्ट टाइम पे सैंपल पेपर्स देना, तो सैंपल पेपर तुम लोग oswal डॉट आई ओ पर दो, that is completely free of cost. साथ ही साथ तुम्हारी प्रिपरेशन के साथ एक एक्सपर्ट तुम्हारी सभी चीजों को एनालाइज कर रहे होंगे एंड अब बताएंगे कि तुमने कितनी चीजें सही करी एंड गलत की। जो चीजें गलत करी है उसको हम लोग क्या करेंगे, बोर्ड्स में याद रखेंगे कि मुझे ये गलती को वापस से नहीं दोहराना है।
इस तरीके से अपनी प्रिपरेशन को और भी तगड़ी तुम लोग कर सकते हो। अच्छा, फ्लेमिंग लेफ्ट हैंड रूल पर मैं बात करूँ तो हम लोग को किस तरीके से इसकी लेफ्ट हैंड, सबसे पहले लेफ्ट हैंड अपना अपना उठा लो, ठीक है। अब फ्लेमिंग लेफ्ट हैंड रूल क्या बोलता है, इस तरीके से हमें कुछ पोजीशन बनानी होती है कि ये मेरा थंब है, ये मेरी फर्स्ट फिंगर और ये मेरी सेकंड फिंगर, इस तरीके से, ठीक है। तो जो मेरा अब आप लोग को दो चीजें कुछ दी होगी, ठीक है, जैसे अगर क्वेश्चन में तुम लोग को दिया है कि फोर्स की डायरेक्शन दी हुई है एंड साथ ही साथ मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन दी हुई, अब तुम लोगों से पूछ लिया जाएगा what is the direction of current, तो तुम लोग उस केस में क्या करोगे, जो भी तुम्हारी फोर्स की डायरेक्शन होगी उसमें तुम लोग अपने थंब को प्लेस कर दोगे। My thumb represent direction of force, ठीक है, my first finger represent direction of magnetic field and my second finger represent direction of current. अगर फोर्स की और करंट की डायरेक्शन दी गई है तो फोर्स की डायरेक्शन में इसको इस तरीके से प्लेस कर लेना और जहां आप लोग की करंट की डायरेक्शन हो उसको आप लोग सेकंड फिंगर इस तरीके से प्लेस कर लेना। किसी भी तरीके से तुम लोग अच्छे तरीके से प्लेस कर सकते हो। एंड साथ ही साथ जो हमारी फर्स्ट फिंगर होती है यहाँ से आप लोग निकाल सकते हो कि मेरी मैग्नेटिक फील्ड क्या होती है। बस वही कुछ लिखा हुआ है, stretch the first finger, middle finger and the thumb such they are perpendicular to each other. ये कैसा है देखो, ये तीनों एक दूसरे से परपेंडिकुलर मेरे बन रहे। मेरी फर्स्ट फिंगर क्या शो करती है, direction of magnetic field, second finger show करती है करंट, एंड ये शो करता है मेरा थंब फोर्स। अब बच्चा बड़ी बात करते हैं हम लोग डोमेस्टिक सर्किट्स के बारे में कि डोमेस्टिक इलेक्ट्रिक सर्किट क्या होते हैं। इसमें आप लोग को सबसे मेनली दो इंपॉर्टेंट पार्ट होती है, एक मेरे पास होता है लाइव वायर, दूसरा होता है मेरे पास न्यूट्रल वायर। अगर मैं लाइव वायर की बात करूँ ना तो लाइव वायर एक वो वायर है जिसमें से करंट पास हो रहा होता है। बट दीदी what about neutral wire, neutral wire में से कोई भी करंट पास नहीं होता है। तो फिर इसका काम क्या है, इसको रखा क्यों है? ये हमेशा मेंटेन करता है हमारे पोटेंशियल डिफरेंस को। और लास्ट चैप्टर में जैसे मैंने आप लोग को बताया था, कभी भी करंट को फ्लो करवाने के लिए हमेशा हमें पोटेंशियल डिफरेंस को मेंटेन जरूर करवाना पड़ेगा। एंड हमारे सर्किट में कौन पोटेंशियल डिफरेंस को मेंटेन करता है, so let me know in the comment section. इससे पता चल जाएगा तुम्हारी प्रिपरेशन कितनी अच्छी है एंड तुम्हारे कॉन्सेप्ट कितने ज्यादा क्लियर है। चलिए, तो तुम लोग को समझ में आ गया कि लाइव वायर क्या करता है, हमारे करंट को कंट्रोल करता है, ठीक है, करंट जाने देता है इस वायर में से। साथ ही साथ न्यूट्रल हमारे क्या करता है, पोटेंशियल डिफरेंस को मेंटेन करता है। दीदी ये अर्थ वायर का क्या काम है, एक जो ग्रीन कलर का इस तरीके से जा रहा है, ये अर्थ वायर क्या करता है, अर्थिंग का काम करता है। जैसे तुम लोगों ने अगर कभी देखा होगा तो हमारे यहाँ जैसे अगर तुम लोगों के यहाँ सीपीयू वगैरह कुछ होंगे तो अगर हम गलती से कभी सीपीयू पे हाथ लगा लेते हैं तो हमें झटका लगता है, करंट लगता है, ठीक है। या फिर कोई भी एक अप्लायंसेस कुछ ऐसे होते हैं ना अप्लायंसेस जिसमें थोड़ा सा कुछ गैपिंग होती है, अगर उसको हम हाथ लगा लेना हमें झटका लगने लग जाता है, ठीक है। ऐसा क्यों होता है, क्योंकि उसमें से लीकेज ऑफ करंट हो रहा होता है, some amount of current are leaked. अब जब वो करंट लीक होता है तो वो करंट हमारी बॉडी में घुस जाता है और हमें इस तरीके से झटका लगने लग जाता है। अगर वहाँ अर्थिंग करी हुई होती तब क्या होता है, वो जो अमाउंट ऑफ करंट लीक हो रहा है ना वो डायरेक्ट हमारी अर्थ के अंदर चला जाता। जिस तरीके से तुमने अपने घरों के आसपास पोल्स देखे होंगे, वहां तुम लोग ध्यान से देखना, कुछ कुछ वायर डायरेक्टली हमारे अर्थ के अंदर जाते हैं। मतलब हम लोग ने क्या करवा रखी है, अर्थिंग करवा रखी है कि अगर कभी कुछ अमाउंट ऑफ करंट लीक हो रहा हो तो डायरेक्ट हमारे अर्थ में चला जाए। एंड हमारे अर्थ में बहुत कैपेसिटी है भाई साहब, पूरे करंट को झेल लेगा, आने दो आने दो आने दो, ठीक है, पूरे करंट को झेलने की कैपेसिटी होती है, हम में नहीं है, अर्थ में है, ठीक है।
इसीलिए अर्थ वायर क्या करवाते हैं, अर्थिंग के लिए हम लोग करवाते हैं। तुम लोग बहुत सी जगह देखते हो, कोई जगह कोई नया कोई प्रोजेक्ट स्टार्ट हो रहा होता है तो कुछ वायर्स को हम लोग इस तरीके से अर्थ के अंदर डाल देते हैं। तो यहाँ ये क्या हो रही है, अर्थिंग हो रही होती है। अब बात करते हैं शॉर्ट सर्किट की कि शॉर्ट सर्किट होते कैसे। बहुत सारे लोगों ने यहाँ शॉर्ट सर्किट करे भी होंगे, मुझे पता है तुम में से ही बहुत सारे कुछ ऐसे होंगे जिन्होंने शॉर्ट सर्किट ऑलरेडी करके बैठे हो। तुमको क्या पता है कि शॉर्ट सर्किट होता क्या है, तुमने तो लाइव एक्सपीरियंस किया है। अब चलो उसके पीछे का मैं तुम लोग को रीजन बताती हूँ शॉर्ट सर्किट होता क्या है। जब मेरा लाइव वायर और न्यूट्रल वायर दोनों कभी कांटेक्ट में आ जाते, चिपक जाते, तब क्या हो जाता है, धमाका, शॉर्ट सर्किट तब हो जाता है। अब यार ये बहुत सारे तरीकों से हो सकता है, जैसे कभी-कभी बारिश वगैरह पानी आता है, ठीक है, रेन वगैरह रेनफॉल वगैरह होता है, तब भी हमारा शॉर्ट सर्किट हो जाता है, बिकॉज जो लाइव वायर होता है वो न्यूट्रल वायर से चिपक जाता है। या फिर हमारे घरों में जब वायर्स बहुत पुरानी हो जाती है आफ्टर सो मैनी ईयर्स, तो वो इतनी डैमेज हो जाती है कि कभी ना कभी वो आपस में चिपक जाती है। नहीं तो फिर क्या होता है, हम ऐसी ऐसी हरकतें करते हैं जिसकी वजह से लाइव वायर न्यूट्रल वायर से चिपक जाती है। कैसी कैसी हरकतें, जिस तरीके से तुम लोग ये देख सकते हो, तुम एक अप्लायंस के अंदर बहुत सारे प्लग को तुमने कनेक्ट कर रखा है, ठीक है। तुम लोग बोलोगे कि यार मुझे भी चाहिए, मुझे भी चार्ज करना है, मुझे ये काम करना है, मुझे वो काम करना है। यार उसकी कुछ कैपेसिटी है, कितना कितना करंट देगा वो तुम्हें, अपनी कैपेसिटी से बाहर होगी तो नहीं देगा। और ये चीजें तुमने ऑब्जर्व करी होगी, अगर अभी तक तुम हॉस्टल लाइफ में रहे हो तो ये डेफिनेटली तुमने एक्सपीरियंस किया होगा, नहीं तो दो साल बाद जब क्लास ट्वेल्व के बाद तुम हॉस्टल लाइफ में रहोगे ना, तो सबसे ज्यादा लड़ाई इसी चीज के पीछे होती है। एंड वहाँ बहुत सी बार शॉर्ट सर्किट हो जाते हैं, मतलब इनफैक्ट जहाँ मैं रहती थी वहाँ भी बहुत सी बार हो जाते हैं। तो it's so normal for us कि यार होता रहता है, ठीक है, इट्स वेरी कॉमन। तो शॉर्ट सर्किट क्या होता है आप लोग को आई होप समझ में आ गया हो। एंड जो मैंने इससे पहले आप लोग को डायग्राम डिस्प्ले किया था जिसमें हम लोग का अर्थ वायर, लाइव वायर और न्यूट्रल वायर का एक डायग्राम दिख रहा था बच्चा, बट उस डायग्राम को ना बहुत अच्छे तरीके से याद कर लेना कि किस तरीके से उसको बनाते हैं, ठीक है, बिकॉज यार समटाइम्स एग्जाम्स में पूछ लिया जाता है तो हमें किसी भी तरीके से रिस्क नहीं लेना है। अब बच्चा बड़ी बात करते हैं हम डायरेक्ट करंट की, तो हमारे घरों में किस टाइप से करंट आ रहा है, वो डायरेक्ट करंट होता है या फिर अल्टरनेटिव करंट होता है। तो वो बच्चा बटी हमारे घरों में जो करंट आ रहा होता है वो अल्टरनेटिव करंट होता है, ठीक है, एसी होता है। डीसी क्यों नहीं होता है उसका रीजन मैं समझाती हूँ। अच्छा, डायरेक्ट करंट को अगर जब हम लोगों ने हाथ लगा लिया हो तो ये क्या करता है, हमें दूर फेंकता है, ठीक है, इस तरीके से। बट अगर अल्टरनेटिंग करंट की बात करूं मैं तो ये अट्रैक्ट करता है, हमको चिपका लेता है उससे। अगर मैंने कोई ऐसा अप्लायंसेज है, ठीक है, जिसमें अल्टरनेटिंग करंट को पकड़ लिया तो ये हम चिपक जाते हैं। एंड समटाइम्स तुमने बहुत डरावनी खबरें भी पढ़ी होगी, तो बहुत सारे लोगों की डेथ हो जाती है अल्टरनेटिंग करंट से। तो दीदी अगर इतना ही ये खतरनाक है तो हम इसको यूज क्यों करते हैं, ठीक है ना। तुम्हारे मन में ये मुद्दा उठ रहा होगा कि दीदी फिर तो हमें यूज नहीं करना चाहिए, डायरेक्ट करंट को यूज कर लेते हैं। बट सबसे मेन रीजन इसका क्या है कि अगर हम लोग बात करें डायरेक्ट करंट की, तो डायरेक्ट करंट की पहली बात तो ये कि जितना हमारे पावर स्टेशन से भेजा जाता है इसमें बहुत ज़्यादा पावर लॉस है। अगर मान लेते हैं मैं कि 220 आप लोग का भेजा गया है वहां से पावर स्टेशन से, तो हमारे घरों में आते आते ये कितना बचता है, ये अराउंड बचता है हंड्रेड। तो कितना ज़्यादा पावर लॉस हो रहा है। अगर मैं अल्टरनेटिंग करंट की बच्चा पार्टी बात करूँ तो उस टाइम पर क्या होता है, अगर टू ट्वेंटी हमारे पावर स्टेशन से भेजा गया है तो हमारे घर में आते आते कम से कम टू हंड्रेड बचता है। तो कितना कम पावर लॉस यहाँ दिखाई दे रहा है आप लोगों को। उस कारण मेनली हम लोग क्या करते हैं कि अपने घरों में एसी यूज़ करते हैं कंपेयर टू डीसी। साथ ही साथ अगर बात करें तो इसकी फ्रिक्वेंसी आप लोग की 50 हर्ट्ज अराउंड होती है और इस ये हमेशा अपना फेस चेंज करता रहता है। पर अगर डीसी की बात करें तो इसमें फेस चेंज नहीं होता है, direction of current is constant. अच्छा दीदी, फेस को क्यों चेंज करवाना है? मतलब बड़ी चेंज करवाना है बिकॉज हमारे घरों में जो करंट आ रहा है, ठीक है, जो इलेक्ट्रिसिटी हमारे घरों में आ रही है वो बड़ी दूर से आ रही है, ठीक है। कुछ जगह हमें कुछ कम इलेक्ट्रिसिटी में भी काम हो जाते हैं, कम करंट में भी काम हो जाते हैं, कुछ जगह हमें करंट ज़्यादा देना पड़ता है। तो इस तरीके से हम कहीं बहुत सारी जगह अपने फेस को चेंज करके करंट को सेव कर सकते हैं। अब ज़रूरी थोड़ी है कि जहाँ मुझे हर जगह टू ट्वेंटी वोल्ट ही देना है, ज़रूरी है नहीं है ना। कुछ जगह मुझे कम करंट देना है, कुछ जगह मुझे ज़्यादा देना है। इस तरीके से हम फेस को चेंज करके अपने करंट को बहुत ज़्यादा सेव कर सकते हैं एसी में। बट डीसी में फेस चेंज नहीं होता, इसीलिए डीसी हमारे लिए बड़ा बहुत महंगा पड़ जाएगा, उस तरीके से है। साथ ही साथ अगर मैं बात करूँ डायरेक्शन और पोलरिटी की, तो ये दोनों चीज़ें हमारे यहाँ डीसी में सेम रहती है। बट यहाँ क्या होता है, डायरेक्शन चेंज होती रहती है, पोलरिटी चेंज होती रहती है। सो ये तुम लोगों से क्वेश्चन पूछ लिया जा सकता है, why AC is more preferred than DC, तो आप लोग लिख सकते हैं पावर लॉस की वजह से और चेंज इन वोल्टेज की वजह से। तो बच्चा party, that's all for today's video. यहाँ हमारा चैप्टर पूरा खत्म होता है, समाप्त होता है, magnetic effect of electric current. बहुत छोटा सा चैप्टर है, ज्यादा कुछ चीजें इसमें पढ़ने लायक आप लोग की नहीं है। सबसे पहले straight current carrying conductor, then circular current carrying conductor, then होता है सोलेनॉइड, फिर डोमेस्टिक वाली कुछ चीजें हमारे पढ़ी हमने, डोमेस्टिक सर्किट्स वगैरह क्या होते हैं, और इलेक्ट्रोमैग्नेट। तो ये चार पांच टॉपिक तो यार हार्डली है। मैं नहीं चाहती कि इस चैप्टर में तुम एक भी मार्क्स बिल्कुल गंवा रहे हो, तो यार प्लीज इस चैप्टर को बड़े अच्छे से पढ़ना। If you have any doubt तो let me know in the comment section में, आप लोग के सभी डाउट्स को क्लियर करने की कोशिश करूंगी। टिल देन कीप लर्निंग। मैं एक नेक्स्ट One Shot के साथ मिलती हूँ इसी चैनल पर। तो क्या करना है, सब्सक्राइब कर लेना है, अपनी प्यारी सी दीदी के लिए एक प्यारा सा कमेंट आप सभी लोगों का बनता है। Till then keep learning. This is your educator Sakina Ali signing off.